Hello everyone, myself Akangshah Vishnoy, welcome back to my YouTube channel Study with Akangshah, hope you all are well, so guys, आज हम अपनी वीडियो में पढ़ेंगे GK का कुछ important topic, वैसे तो YouTube पर आपको GK की बहुत सारी वीडियोज मिल जाएंगी, but आज मैं आपके लिए कुछ अलग concept लेके आई हूँ, ये competitive exams में and 10th, 12th board exams में ये questions बहुत जादा पूछे जाते हैं, so पूरे topic को अच्छी तरीके समझने के लिए वीडियो को end तक जरूर देखें, चलिए देखते हैं, आज का हमारा क्या topic है, आज का guys हमारा topic रहेगा, संसार की कुछ महत्पून, जीले और उनकी इस्थिति, हम पढ़ेंगे कुछ जीलों के बारे में और वो कहाँ पर इस्थित हैं, संसार की सबसे गहरी जील कौन सी है, कहाँ पर वो इस्थित है, इन सब के बारे में competitive exams में बहुत ज़्यादा पूछा जाता है, so चलिए देखते हैं, फर्स्थ है हमारी बेकाल जील, जो की संसार में सबसे ज़्यादा गहरी जील है, संसार की सबसे ज़्यादा गहरी जील है, बेकाल जील कभी भी, exam में पूछ ले जाता है, बताईए संसार की सबसे गहरी जील कौन सी है, so अगर आपको यहाँ पर पता होगा, तो आप easily पर आंसर दे सकते हैं बैकाल संसार में सबसे गहरी जीर जो कहां पर इस्थित है हमारी रूस यह आपको ध्यार नहेंना चाहिए सेकिंड है तिसो सिकुरू जो की सबसे अधिक उचाई पर इस्थित है उचाई पर है जो की कहां इस्थित है तिबबत में जिसका नाम है तिसो सिकुरू संसार की सबसे अधिक उचाई पर इस्थित जील जो की है तिबबत में थार्ड है हमारी कैस्पियन जील इसके बारे में तो आपने पढ़ा होगा क्योंकि जादा तर 10th 12th की बुक्स में भी इसके बारे में बताई रखते हैं कैस्पियन जील जो की है यूरेशिया की सबसे बड़ी जील और कहां पर इस्थित है वो रूस कजाकिस्तान ये ध्यान रखना है आपको की कौन सी सबसे अधिक उचाई पर है कौन सी सबसे अधिक गहरी है और वो कहां पर हमारी इस्थित है कैस्पियन यूरेशिया की सबसे बड़ी जील कहां पर इस्थित है रूस और कजाकिस्तान Fourth is Tanga Nika, जो की अफरीका में सबसे गहरी जील है, क्या नाम है उसका Tanga Nika कभी भी Question पूछ लिया जाता है कि अफरीका में सबसे गहरी जील कौन सी है, जो की है Tanga Nika और कहां परिस्तीत है वो Kangoo, Tanjania and Burundi Fifth आती है आपकी Superior Jays, इसके बारे में भी आपने पढ़ा होगा जोग्रफी में इसके बारे में कैस्पियान सुपीरियर इनके बारे में बताया गया होता है सुपीरियर जील उत्तर अमेरिका की सबसे बड़ी जील है जोगी यह आपको पता होना चाहिए सुपीरियर जील उत्तर अमेरिका की सबसे बड़ी जील जो कहां परिस्थित है हमारी USA and Canada शीक्स थाती है मिरत सागर जील इसके बारे में भी पढ़ा होगा आपने मिरत सागर जील जो की कहां परिस्थित है हमारी जोर्डन पता हूँनी चाहिए आपको ये मिरत सागर कहां इस्थित है जोर्डन सेविन थाती है वेन जील जो की सबसे अधिक लवणता वाली जील है कहां परिस्थित है तुर्की कभी भी कुछन पूछ ले जाता है किसी भी एक्जांस में 10th 12th या फिर किसी भी जो भी competitive एक्जांस हमारे होते रहते हैं तो उनमें पूछ ले जाता है बताईए सबसे अधिक लवणता वाली जील कौन सी है अगर आपको ये घुमा फिर आके questions पूछे जाते हैं इसमें तो अगर आपको पता होगा तो आप answer दे सकते हैं वेन जो कहां इस्थित है हमारी तुर्की में फिर आती है हमारी Victoria जील Victoria जील कहां पर इस्थित है ये तंजानिया केनिया एंड यूगांडा फिर आती है आरल जील जो कहां इस्थित है हमारी कजाकिस्तान में जील और उनकी इस्थिती के बारे में आपको पता होना चाहिए ये बहुत important topic है guys जीके का and guys exams में competitive exams में कभी भी इस तरीके से गुमा फिरा कर भी question पूछ ले जाता है suppose किसी भी जील का नाम दे दिया suppose नाम दे दिया Michigan बताइए ये जील है पहाड है नदी है अगर आप लोगों को पता होगा कि ये जील है तो आप वहाँ पर easily answer दे सकते हैं so मैं तो आप लोगों को यही suggest करूँगी कि आप इन सब के notes बना लीजिए और उन्हें अच्छी तरीके से याद कर लीजिए देख लेते हैं Michigan जो जील है हमारी वो कहाँ इस्थित है USA and Canada urine urine जील है हमारी USA इनका आपको नाम पता होना चाहिए और ये कहाँ पे situated है कहाँ पे इस्थित है ये भी आपको पता होना चाहिए लेडोगा जो की है हमारी रूस में situated great slave great slave नाम की जील कहाँ इस्थित है हमारी Canada great beer Canada eerie USA and Canada ज़्यादा tough नहीं है अगर आप इसे ध्यान लगा के concentrate करके याद करेंगे तो easily आपको ये याद हो जाएए ओनेगा रूस आयर ऑस्ट्रेलिया विनिपेक जो की situated है हमारी Canada में टिटी काका बोलिविया एंड पेरू जीलों से related जो हमारे questions होते हैं exam से में बहुत ज्यादा हमारे पूछे जाते हैं दो-दो number के 11 number के ये question हमारे आते हैं पांच-पांच नंबर के ये कितनी बार जील से related आ जाते हैं competitive exams में वियना जो की कहा इस्थीत है Sweden जेनेवा कहा इस्थीत है हमारी Switzerland जेनेवा के बारे में तो पढ़ रखा होगा गाईज आपने वोल्टा कहा इस्थीत है घाना ताना जील कहा इस्थीत है इथी योपिया नियासा जील कहा इस्थीत है हमारी मालावी and great salt ये जील कहा इस्थीत है हमारी USA तो इन सब के आप अच्छी तरीके से notes बना लीजिए and उन्हें अच्छी तरीके से learn कर लीजिए and guys next video आप किस topic पर देखना चाहते है उस से related मुझे बताईए comment box में comment कीजिए तो उसी topic से related में video बना लीए and guys अगर आपको मेरी video अच्छी लगी हो then please subscribe my channel, like and share with your friends and family members चलिए मिलते हैं अपने next video lecture में thank you so much